तो आज हमारे साथ मौजूद हैं भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के एक बड़े नेता, कह लें या अभिनेता Manoj Tiwari, जो एक बार फिर से उत्तर पूर्वी दिल्ली से चुनाव में उतरने को तैयार है। तो आइए Manoj Tiwari से जानते हैं कि आखिर भारतीय जनता पार्टी इस बार दिल्ली में कितनी सीटें जीतेगी। सर, इस बार कितनी सीटें भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में जीतने वाली है? सात सीटों में से कितनी सीटें आपकी हैं?
नहीं, वो तो सात की सातों जीतेंगे। लोगों का बहुत प्यार और विश्वास है और समय के साथ वो विश्वास और बढ़ा है। तो हम लोग 2014 में 47 परसेंट वोट शेयर लिए थे, 2019 में हम 56 परसेंट वोट शेयर लिए थे और इस बार जिस तरह से दो लोग जो 25 साल से दिल्ली में राज कर रहे थे और आपस में मिलकर के जो धोखा दिए हैं आम आदमी पार्टी और कांग्रेस, तो मुझे लगता है कि चार पाँच परसेंट और वोट बढ़ेगा और मे भी कि हम 60 परसेंट वोट शेयर के साथ सातों सीटें जीतें।
तो इस बार वोट बटेगा नहीं, क्योंकि कांग्रेस आम आदमी पार्टी साथ आ गई है। हमेशा वोट बट जाता था क्योंकि अलग अलग लड़ते थे ना।
अब तो इनका पूरा जमीन समाप्त हो चुका है, क्योंकि 25 साल से यही दोनों पार्टियां तो दिल्ली में राज कर रही हैं और अगर वही अपने अपने पाप को छुपाने के लिए मिल जाएं तो फिर लोगों का एकमात्र ऑप्शन भारतीय जनता पार्टी है और narendra modi जी अपने कार्यों से लोगों के दिलों में समा चुके हैं। इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि सातों सीटें पहले से भी ऐतिहासिक मतों के अंतर से हम जीतेंगे।
एक बार फिर से आपकी पार्टी ने आप पे भरोसा जताया सर, तो इस बार अपने क्षेत्र के लिए क्या नया करने वाले हैं?
देखिए, अभी तक हमने 14,600 करोड़ का काम किया, जबकि सांसद लोगों का बजट एक साल का पाँच करोड़ होता है, दस साल का पचास करोड़ था।
हम्म।
तो इस हमने 14,600 करोड़ का काम किया है। अभी हमने मेन रोड बनाए हैं, एलिवेटेड रोड बना दिया, सिग्नेचर ब्रिज बनाया, मेट्रो ला दिया, ये सब हमारे पास नहीं था। सेंट्रल स्कूल पहली बार लाया। अब हम अगली बार थोड़ी जो कम चौड़ी सड़कें हैं उनके अंदर घुसने वाले हैं, ताकि लोगों को उसको भी बेहतर करके दिया जा सके।
अच्छा, क्योंकि आपका गाना बहुत मौजूद है, बस एक होली का गाना सर प्लीज़, होली आने वाली है।
अरे अभी तो होली जब आएगा ना तो पूरा देश यही गाने वाला है और दिल्ली कि रंगवा मोदी के कमाल, देश देशवा में होलिया मनी हो। होली मोदी रंग के साथ करेंगे।
धन्यवाद, धन्यवाद।